Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर बहुत ही सुंदर सी कान्हा जी के लिए ड्रेस बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने एक पट्टी ली है, तो इसकी लंबाई ढाई इंच है और चौड़ाई हमारी तीन इंच है। तो चौड़ाई की तरफ से हम यहाँ पर इसको फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इसको सीधा करेंगे। तो इस तरह से मैंने सीधा भी कर लिया है। जो हमारी सिलाई है इसको बीच में रखेंगे और यहाँ पर हम गोटा पट्टी इस तरह से लेंगे। तो यहाँ पर रख के सिलाई लगा लेते हैं। इसी तरीके से दूसरी गोटा पट्टी को भी यहाँ पर रख के सीधी सिलाई लगा लेंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई को लगा दिया है। इतनी पट्टी हमारी तैयार हो गई है। अब हम यहाँ पर एक फिर से पट्टी लेंगे। तो इसकी लंबाई छः इंच है और चौड़ाई एक इंच है। तो इसको तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पर एक सीधी सिलाई लगा देंगे। तो हमने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इसमें छोटी-छोटी पलेटें सिलेंगे। तो इस तरह से हमें छोटी-छोटी पलेटें डाल लेनी है। पूरी पट्टी में हम यहाँ पर छोटी-छोटी पलेटें डाल लेते हैं। यहाँ पर कील की मदद से इस तरह से छोटी-छोटी पलेटें डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने प्लेटों को डाल लिया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने एक इंच चौड़ी पट्टी ली है। तो इस पट्टी को हम यहाँ पर इस तरह से रखेंगे और रखने के बाद यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। इस पट्टी को यहाँ पर इस तरह से फोल्ड करेंगे और इसमें दाब सिलाई लगा देंगे। तो हमने दाब सिलाई को भी लगा दिया है और इसमें मैंने गोटा पट्टी को भी सिला है। तो अब हम यहाँ पर दोनों पट्टी को इस तरह से मिलाएंगे और यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई को लगा दिया है और जो अभी हमने पट्टी सिली थी तो इसको यहाँ पर रखेंगे। दोनों की सीधी साइड आमने सामने रख लेनी है और यहाँ पर भी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने देखिए इस तरह से झालर वाली पट्टी को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर नीचे की तरफ भी इसको फोल्ड करके सिलेंगे। तो गोटा पट्टी को हम यहाँ पर रखेंगे और रखने के बाद यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर डोरी भी लगा सकती हैं।
तो हमने फोल्ड करके सिलाई को भी लगा दिया है और इस तरह से हमारी जो कान्हा जी की ड्रेस है वो बनकर तैयार हो गई है। और यहाँ पर मैंने कान्हा जी लिए हैं। तो अब हम यहाँ पर इस ड्रेस को पहना कर भी आप लोगों को दिखा देती हूँ। कुछ इस तरह से हम यहाँ पर इनको पहनाएंगे। पट्टी को हम यहाँ पर पीछे की तरफ ले जाकर और आगे की तरफ हम यहाँ पर गोटा पट्टी को लाएंगे और इसमें हमें नॉट लगा देनी है। फिर हम यहाँ पर इस पट्टी को पीछे की तरफ भी बांध देंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारी जो कान्हा जी की ड्रेस है वो बनकर तैयार हो गई है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.